हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं क्रॉम्पटन का BLDC fan. ये एक 1200 mm का BLDC fan है, जो नॉर्मल ceiling fan होता है वैसा ही है, लेकिन ये जो BLDC फैंस होते हैं ये सिर्फ जो आपका नॉर्मल ट्रेडिशनल ceiling fan होता है उसका सिर्फ आधा कंजम्पशन करते हैं। यानी आपका जो नॉर्मल ceiling fan होता है वो अराउंड 75 वाट्स कंज्यूम करता है, और ये जो BLDC फैंस होते हैं ये सिर्फ 35 टू 30 वाट्स ही कंज्यूम करते हैं। तो मेरे घर पे ये से क्रॉम्पटन के ही दो BLDC फैंस हैं, दो अलग-अलग रूम में। तो चलिए देखते हैं। तो ये जो क्रॉम्पटन का फ़ैन है इसे मैंने करीब डेढ़ महीने पहले ख़रीदा था। ये देखिए, परचेज टू आइटम्स, और वो मुझे सिर्फ आ, वो पहले तो मैं उसे कई दिनों से स्टॉक कर रहा था, लेकिन जब मैंने डिसाइड किया कि अभी ख़रीदना है तब वो आउट ऑफ स्टॉक हो गया था। फिर बाद में करीब आधे महीने के बाद वो स्टॉक में आया था, ये ओपल वाइट कलर, तो उसकी सेल शुरू थी। तो मुझे वो करीब अट्ठाईस सौ रुपये में दो, यानी एक फ़ैन अट्ठाईस सौ का, दूसरा फ़ैन अट्ठाईस सौ, टू सेवन नाइन नाइन में पड़े। तो अभी आप देख सकते हैं, अभी जो इसकी सेलिंग प्राइस है वो है थर्टी फाइव हंड्रेड, और ये जो दूसरा वाला है ये आपको मिल रहा है फोर्टी वन नाइन्टी टू में। तो इसकी प्राइस बहुत हाइक हो गई है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको ऐसा एक रिमोट देखने के लिए मिलता है। ये जो रिमोट है ये क्रॉम्पटन का है, और इसकी एक ख़ास बात है कि जो दोनों भी अलग-अलग फैंस हैं उसके लिए दो अलग रिमोट है, क्योंकि जो सिंगल रिमोट उस पर्टिकुलर फ़ैन जिसके साथ आया है उसके साथ ही वर्क करता है। आप जैसे मुझे भी लगा था पहले कि अगर एक रूम में दो फ़ैन लगे तो उसे एक ही रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं, बट नो, जो जिसके साथ जो रिमोट आया है वो ही उसे कंट्रोल कर सकता है। तो ये देखिए, इसमें दो ट्रिपल ए बैटरीज लगी है जो इसके साथ नहीं आई थी। और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ फ़ैन के पास। तो ये है हमारा क्रॉम्पटन का BLDC fan Energion. तो ये कुछ ऐसा दिखता है। 1200 mm की इसकी, 1200 mm का ये फ़ैन है, जो आपका नॉर्मल स्टैंडर्ड ceiling fan होता है, सब सेम है, लेकिन ये थोड़ा सा हल्का है उससे। और आप यहाँ पर मैं आपको इसका सर्किट भी दिखा दूँगा। तो चलिए इसे शुरू करके देखते हैं। सबसे पहले ऑन, तो ये देखिए ये शुरू हो गया है। बहुत ही साइलेंट, बहुत ही एफिशिएंट।
जो नॉर्मल आपके जो ट्रेडिशनल फैंस होते हैं वो ऐसे कुछ हमिंग साउंड करते हैं, हम्म, तो ये ऐसा कुछ भी नहीं करता है। तो ये एक की स्पीड पर है, अभी हम इसे दो पर करते हैं। ये देखिए बहुत ही साइलेंट है। अभी तीन पर, चार पर, ये अभी चार की स्पीड पर है और अभी इसकी फाइनल टॉप स्पीड पाँच पर। सब बंद कर देते हैं। इसका जो एयर स्वीप है वो भी काफ़ी अच्छा है, रूम के हर एक कॉर्नर तक हवा पहुंच जाती है। तो और इसकी एक ख़ास बात है, जैसे आप ये रिमोट पर देख सकते हैं कि इस पर टाइमर दिया गया है, ये one H, two H, three H, four H. तो ये जो है one H stands for one hour, two H for two hour and three H and four H respectively. तो इसका सिग्निफिकेंस है कि ए वन आवर के बाद ये फ़ैन बंद हो जाएगा अगर आप वन एच पे क्लिक करते हैं, टू एच पे टू आवर के बाद और थ्री एच पे थ्री आवर के बाद। तो काफ़ी ये स्मार्ट भी कह सकते हैं, बहुत अच्छा फ़ैन है। और इसे यूज़ करने से पहले आपको एक ध्यान, एक बात ध्यान में रखनी है कि आपको जो आपका नॉर्मल रेगुलेटर होता है, फ़ैन स्पीड रेगुलेटर, उसे आपको या फिर बाईपास करना होगा या फिर इसे उसके टॉप मोस्ट स्पीड पर रखना होगा। जैसे कई कुछ रेगुलेटर्स की टॉप स्पीड होती है सिक्स या फिर फोर या फिर फाइव, आपका जो है आपको उसके हिसाब से करना होगा। मुझे तो लगता है कि ये फैंस बहुत अच्छे हैं और जो आने वाले कल की ये एक पहली पहल है, तो आप भी इसे लेना सोच सकते हो। बहुत ही बहुत ही अच्छे हैं, साइलेंट है और एनर्जी एफिशिएंट है। तो अभी मैं आपको इसका जो वायरिंग है, यानी उसका जो कैप के नीचे का पार्ट, वो बताता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे जो आपको ब्लैक बॉक्स दिख रहा है वो एक 220 volt AC to 24 volt DC converter है, जिससे आपको पता होगा या नहीं मुझे पता नहीं, लेकिन ये जो फ़ैन है ये इंटरनली 24 वोल्ट डीसी पे ही चलता है। इसमें जो मोटर यूज़ की गई है ये एक ब्रशलेस डीसी मोटर है, थ्री फेज़ वाली।
तो इसे वो 24 वोल्ट पर ही चलती है। तो ऊपर के जो बीच में जो दो टर्मिनल्स है, वहाँ पे हमें जो 220 वोल्ट की वायर्स है, वो लगानी होती है। इंस्टॉलेशन भी बहुत इजी है। आपको जैसे आपके ट्रेडिशनल फ़ैन में जो कंपोनेंट्स आते हैं इंस्टॉलेशन के लिए, वही कंपोनेंट्स इसमें आए थे। जैसे कुछ अलग स्पेशल कुछ भी नहीं था। इसका इंस्टॉलेशन भी काफ़ी इजी है, आप भी घर पर कर सकते हैं और मैंने भी ये घर पर ही किया था। बहुत ही इजी है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।